ओम शांति। बाबा ने आकर हमें सहज राजयोग सिखाया है। सबसे बड़ी विद्या दी है, जिससे हमारी बुद्धि डिवाइन और रिफाइन हो जाती है। संस्कार बड़े सुखदाई, निर्मल, शक्तिशाली हो जाते हैं। जो राजयोग हमें निर्भय कर देता है, सफलता की ओर ले चलता है, प्रभु मिलन के सुंदर अनुभव कराता है, आत्मा अतीन्द्रिय सुखों में रहने लगती है। आइए हम इस राजयोग को सहज योग बनाएँ, कर्म योग बनाएँ और विशेष रूप से बाबा से अपनापन फील करें, वो मेरा है। संसार में भी जो अपने होते हैं, जिन संबंधों में बहुत स्वीटनेस और प्यार होता है, उनके साथ रहने में कितना सुख मिलता है। भगवान का नाता जो प्यार का सागर है, सर्वशक्तिवान है, जो हमें बहुत चाहता है, जो हमारा सम्मान करता है, जो हमें सफलता के आध्यात्म के शिखर पर ले जाना चाहता है, ऐसे बाबा के साथ रहने में कितना सुख मिलेगा। तो आइए हम इस योग का जीवन में परम आनंद लें। यूँ तो राजयोग संसार की सबसे गुह्य विद्या है, परंतु बाबा ने एक बहुत अच्छी डेफिनेशन दी है। राजयोग अर्थात मेरा कुछ भी नहीं। जिन्हें योगी बनना है उन्हें इस मेरेपन से मुक्त होना होगा, मेरेपन का त्याग करना होगा, इसकी बलि चढ़ा देनी होगी शिव पर। इसी की यादगार में भक्ति में लोग बलि चढ़ाते आए सिर की, पर बलि चढ़ानी है बुद्धि के अभिमान की, अर्थात मैंपन की। चेक कर लें मेरे अंदर कैसा मैंपन है, मेरापन है। राजयोग अर्थात मेरा कुछ भी नहीं, मेरा तो एक है बस। मेरा मेरा मेरा, ये तो संसार में लगा ही हुआ है और इसी से अनेक मनुष्य बहुत दुखी हो रहे हैं। मेरा बच्चा हाय कम पड़ रहा है, हाय मेरा बच्चा।
बुरी संगत में जा रहा है। यद्यपि माँ बाप को ये चिंता होनी स्वाभाविक है, परंतु यदि मेरेपन का त्याग करके बच्चे को बाबा के अर्पित कर देंगे, ये तेरा बच्चा है तो वो उसे संभाल लेगा। मेरा मकान, मेरा धन, मेरा पति, मेरी पत्नी, ये सब मेरेपन जीवन में परेशानी का कारण बनते हैं। ये मेरे हैं तो मेरी बात क्यों नहीं मानते? बस यही सूक्ष्म मैंपन मनुष्य को परेशानियों में डालता है। सोचो अगर बाबा भी यही सोचने लगे, ये सब मेरे बच्चे हैं, मेरी बात क्यों नहीं मानते, तो कैसा लगेगा? लेकिन वो ये जानता है कि इनका ड्रामा में जितना पार्ट है, जितना भाग्य ने मुझसे लेना है, कल पहले जितना इन्होंने लिया है उतना ही ले रहे हैं, इसलिए वो साक्षी रहता है। मेरापन होते, अपनापन होते भी साक्षी भाव। हम भी इस फीलिंग को बढ़ाएँ और चेक कर लें कहाँ हमारे अंदर मेरापन है। मेरा धन, मेरी ज्वेलरी, मेरे वस्त्र, मेरी पद पोजीशन, मेरा मान शान, मेरी इच्छाएँ, मेरी तृष्णाएँ, इन सबसे परे निकलने वाले श्रेष्ठ त्यागी ही श्रेष्ठ योगी बनते हैं। तो इस पर गहराई से चिंतन करें और आज सारा दिन अभ्यास करेंगे। परमधाम में बाबा के पास जाकर उन्हें टच करेंगे। मैं आत्मा भ्रकुटी सिंहासन पर विराजमान, अपने सुंदर स्वरूप को देखें। मैं आत्मा यहाँ से निकलकर चली ऊपर की ओर, परमधाम में शिव बाबा को टच किया, उसके पास बैठ गई, उसकी एनर्जी मुझमें समाने लगी, उसकी संपूर्ण शक्तियाँ स्वयं में भरकर मैं आत्मा नीचे उतरी अपनी देह में। फैलने लगी ये शक्तियों की किरणें चारों ओर। ये ऊपर जाने की और वापस देह में आने की ड्रिल आज हर घंटे में दो बार करेंगे और मेरेपन से मुक्त होने पर ध्यान देंगे। ओम शांति।